हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है windows 11 में G T A 5 install location error code आता होगा D P dash O S dash F epic game launcher के अंदर इस तरह का error आता होगा, तो इसको कैसे fix करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले यहाँ पे इंस्टॉल करके दिखाता हूँ। यदि आपके केस में भी gta 5 या नहीं तो कोई भी गेम आप इंस्टॉल करने की कोशिश करते होंगे तो उस केस में इस तरह का error आता होगा। कैसा error आता है सबसे पहले वो मैं दिखा देता हूँ। यदि आप यहाँ पे इंस्टॉल करने की कोशिश करते होंगे कोई भी गेम तो आप देखते हैं इस तरह का error आपके केस में भी आता होगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा error code D P dash O S dash F, यानी तो यहाँ पे एक error आता होगा डी पी डैश जीरो सिक्स। तो इस तरह का error यहाँ पे कोई भी आता है, इंस्टॉलेशन लोकेशन error से रिलेटेड कोई भी इश्यू आता है, कोई भी error आता है, तो इसको कैसे fix करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं ये error आता क्यों है। यदि ये पाथ चेंज हो गया या नहीं तो ड्राइव चेंज होने के कारण, किसी कारण ड्राइव चेंज हो गया या फोल्डर चेंज हो जाता है तो इस तरह का ये error आता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले चेक कर लेना आपका जो ये पाथ है ये पाथ सही है या नहीं है, ये अवेलेबल है या नहीं है। जैसे आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे ये वाला पाथ है, तो हम इसको चेक करेंगे ये पाथ सही है या नहीं है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे this PC दिख जाएगा, इसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करते इस तरह से ये माई कंप्यूटर ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा मेरे केस में यहाँ पे कोई डी ड्राइव है ही नहीं और मैं यहाँ पे इंस्टॉल करने की कोशिश कर रहा हूँ तो इस तरह का error आता है। यानी तो आपके केस में क्या होता होगा, ड्राइव भी सही है तो भी इस तरह का error आता है। तो इसको कैसे fix करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको ब्राउज दिख रहा है, ब्राउज के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा this PC, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे this PC दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, या तो आप सी ड्राइव के अंदर यहाँ पे आप इंस्टॉल कर सकते हैं, या तो आप प्रोग्राम फाइल के अंदर, या नहीं तो प्रोग्राम फाइल इसके अंदर, या नहीं तो एक नया फोल्डर बना के आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो कोई अदर ड्राइव के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो एक नया ड्राइव आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या नहीं तो मैनुअल यहाँ पे कोई अदर फोल्डर आप क्रिएट कर लीजिएगा। यहाँ पे आप कोई भी एक फोल्डर क्रिएट कर लीजिए, इसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इस तरह से यहाँ पे आपको पाथ चेंजेस कर देना है। चेंज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का error आ जाता होगा। यदि आपके केस में इस तरह का error आ जाएगा, यदि फिर से I S dash D S zero one ये इस तरह का error आता है तो इसको भी कैसे fix करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। खासकर ये error इसीलिए आता है क्योंकि आपके केस में उस ड्राइव के अंदर स्पेस नहीं होगा, इतना स्पेस अवेलेबल नहीं है, इसी कारण ये error आ रहा है। तो इसको भी कैसे fix करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अब आप क्या कीजिएगा, इसको आप यहाँ से मिनिमाइज कर दीजिएगा। मिनिमाइज करने के बाद अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा, जितना गेम का स्पेस रिक्वायरमेंट है उतना यहाँ पे अवेलेबल है या नहीं, वो चीज आप यहाँ पे चेक कर लीजिए। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको चेक कर लेना है जिस भी ड्राइव के अंदर उतना स्पेस अवेलेबल है वो ड्राइव आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप देख रहे हैं मेरे केस में यहाँ पे सी ड्राइव के अंदर स्पेस अवेलेबल है, तो इसीलिए मैं क्या करूंगा यहाँ पे सी ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करूंगा। यदि आपके केस में किसी अदर ड्राइव के अंदर उतना स्पेस अवेलेबल है तो वो पाथ आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से पाथ चेंज कर देना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक कर देना है। ब्राउज पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दिस पीसी सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, जितना इस गेम के लिए स्पेस चाहिए वो स्पेस किस ड्राइव के अंदर अवेलेबल है वो ड्राइव यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। मेरे केस में इसके अंदर अवेलेबल है तो मैं यहाँ पे सी ड्राइव सेलेक्ट कर रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे यदि कोई फोल्डर क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कोई फोल्डर क्रिएट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ये फोल्डर आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा ये पाथ यहाँ पे चेंज हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे इंस्टॉलेशन शुरू हो चुका है। अभी यहाँ पे कोई भी error नहीं आ रहा है। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को fix कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.